दोस्तों, israel दुनिया का सबसे छोटे व नए राष्ट्रों में से एक है जो चारों तरफ से दुश्मनों से घिरा हुआ है और दुश्मन देश भी israel को हर कीमत पर खत्म करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी israel से उसके सभी शत्रु देश घबराते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको israel के बारे में कुछ ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स बताने वाले हैं जो शायद आप इससे पहले नहीं जानते होंगे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं israel दुनिया का अकेला यहूदी राष्ट्र है। दोस्तों, israel की जनसंख्या की बात की जाए तो israel की जनसंख्या न्यूयॉर्क की आधी है, जबकि israel के क्षेत्रफल की अगर तुलना की जाए तो 3 israel मिलकर भी राजस्थान जितना नहीं हो सकते। israel की भाषा हिब्र दुनिया में इकलौती ऐसी भाषा है जिसको पुनर्जन्म मिला है। जी हाँ, हिब्र और अरबी यहाँ की आधिकारिक भाषा है जिनको पुनर्जन्म मिला है। israel दुनिया का एकमात्र ऐसा मुल्क है जहाँ महिलाओं को अनिवार्य रूप से सैन्य सेवा में काम करना होता है। israel दुनिया के उन 9 देशों में भी शामिल है जिसके पास अपना सैटेलाइट सिस्टम है जिसके इस्तेमाल से वह ड्रोन चलाते हैं। israel अपने सैटेलाइट सिस्टम को किसी से भी साझा नहीं करता। israel की वायुसेना दुनिया के चौथे नंबर की वायुसेना है। यह किसी भी हमले की सूरत में न सिर्फ जवाब देने के लिए सक्षम है बल्कि पल भर में किसी भी शत्रु को तहस नहस करने की क्षमता भी रखती है। israel दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जो समूचा anti ballistic missile defence system से लैस है। israel के किसी भी हिस्से में रॉकेट दागने का मतलब है मौत। israel की ओर आने वाली हर मिसाइल रास्ते में ही दम तोड़ देती है। israel के सभी स्टूडेंट्स, चाहे वह लड़का हो या लड़की, उन सभी को हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद अनिवार्य रूप से मिलिट्री सर्विस ज्वाइन करनी पड़ती है। इस सर्विस की अवधि लड़कों के लिए 3 साल जबकि लड़कियों के लिए 2 साल होती है। israel अपनी जरूरत का 93% खाद्य पदार्थ खुद पैदा करता है। खाद्यान्न के मामले में israel लगभग आत्मनिर्भर है। इसके साथ ही दोस्तों, israel मिडिल ईस्ट का इकलौता ऐसा देश है जहां महिलाओं को पुरुष के बराबर अधिकार प्राप्त होता है। दोस्तों, israel के बारे में एक विचित्र तथ्य यह भी है कि israel में आज तक किसी भी दुश्मन को जीवित नहीं छोड़ा गया। जी हाँ दोस्तों, israel के ऊपर हमला करने वाले सभी दुश्मनों की मृत्यु निश्चित है। फिलहाल इस क्विक बाइट में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम कोशिश करेंगे कि हमारी मेन वीडियो के बीच में आपको ऐसे ही छोटे छोटे क्विक बाइट्स देते रहें। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पर हमारे चैनल के द्वारा अपलोड की गई 2 वीडियोस दिखाई जा रही हैं। आप किसी भी वीडियो पर टच या क्लिक करके उसका आनंद भी ले सकते हैं। साथ ही बीच वाले सर्कल पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यह बिल्कुल फ्री है। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। जब तक खुश रहिए, दूसरों को भी खुश रखिए।